Airtail Payment Bank जो की Payment Bank में सबसे पॉपुलर है अगर आप फोन पे Google Pay Pay PayTifen को यूज दाते हैं और आपके पास किसी भी बैंक में Account नहीं है तो Airacks Payment Bank में आप Account Open कर सकते हैं घर बेटे आउनलाईन और Account Open होते ही आप Google Pay, Phone Pay Pay Paycam को यूज कर सकते हैं तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप घर वेटे आउनलाइन एरटेल पेमेंट बैंक को ओपेंट कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको एरटेल थैंक्स एप को इंस्टॉल करने हैं अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में जाकर एरटेल थैंक्स एप को इंस्टॉल करने हैं इस्टॉल करने के बाद आपको ओपेंट का ओप्सन दिखाए देगा सिंपली इस ओपेंट वाले ओप्सन पर किलिक नहीं है अगर दोस्तों आप B.I.E. G.O. B.S.N.L. कोई भी सीम आप यूज करते हैं यानि कि आप किसी भी operator का सीम यूज करते हैं तो Airtel Payment Bank में आप एकान ओपेंड कर सकते हैं आपको उस mobile number को इंटर करना यहाँ पर जिस mobile number से आप Airtel Payment Bank ओपेंड करना गोगा संब्सक्राइगे जो मुइरब नमबर पर योट फी जाएगा और नहीं लिया तो ठीलू एपसे यह कोंचरे आप सबसे पहले आपको वॉलेट को करना चाहे देगा तो सिंपल सा को गेट बालेट के आप क्लिक करेंगे आप के सामने कुछ इस तरह का इंटरपेस आ जाएगा अब दोस्तों वालेट के एक्टिवेट करने के लिए इस foreign को फील करना होगा अब यहां पे दोस्तो first name आपको देना जो भी ID card आप यहां पर देंगे जैसे आधार कार्ट पेंगे उसमें आपका first name क्या है वो first name आपको डाल देना है उसको last name आपको डाल देना है उसको date of birth आपको डाल देना है आपका email ID आपको डाल देना है अगर यहां पर ले ले लेता है ठीक है नही दोकोमेंट आप देंगे दोस्तों यहाँपे I-D पुरूप देंगे उसका यहाँपे डकोमेंट का नमबर आपको नीचे में डाल देना है उसके बाद दोस्तों आपको यहाँपे नीचे मे लिखा देगा to continue का option पे simply आपको पर first name last name date of birth मैं यहाँ पर डाल देता हूँ जो भी मेरा date of birth है आपको इसी तरह से date of birth यहाँ पर select करने के बाद दोस्तों आपको अपने area का pin code डाल देंगे उसको बाद जो भी आप यहाँ पर document select करेंगे ID proof उस ID proof का number आपको डाल कर चेक बॉक्स पर क्लिक करके continue option पर click करेंगे continue पर जैसे click करेंगे अब यहाँ पर बोल रहा है create your MPN तो आपको MPN create करना पड़ेगा MPN create करने से आपको दोस्तों फायदा इसलिए होता है क्योंकि दोस्तों अगर आप यहाँ पर अपने virtual debit card को देखना चाहते हैं तो MPN की ज्यूद परती है अगर आप दोस्तों यहाँ पर अपने account number IFC code देखना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर MPN की ज्यूद परती है तो MPN की ज्यूद बहुत ज्यादा पड़ती है तो दोस्तों आपको for date का अपने margin के साब से MPN आपको create कर लेना है जो भी आप MPN की करेंगे वह आपको confirm MPN में डाल देना है उसको पर मैं किलिक करता हूँ जैसा ही दोस्तों confirm का option पर किलिक करेंगे यहाँ पर दिख रहा है बिल पेमेंट कर सकते हैं टिकेट बुक कर सकते हैं सौपिंग कर सकते हैं तो आपका फ़हला काम हो गया एयर टेल पेमेंट बैंक में आपका एयर टेल वालेट एक्टिवेट हो चुक है मतलब की वालेट एक्टिवेट हो चुक है अब वालेट में आप 9000 मैक्सिमम रख सकत पर दोस्तों आपके wallet में अभी 0 रुपिया है, अगर आप चाहें तो यहाँ पर add money करके अपने wallet में यहाँ पर पैसे रख सकते हैं, ठीक है, अब दोस्तों आपका Airtel Payment Bank open हो चुका है, पर दोस्तों Airtel Payment Bank का full के वैसी आपका complete नहीं हो तो, के वैसी करने के लिए आपको करन चाहते हैं, तो आपको pain card, आधार card होना जरूरी है, ठीक है, तो आपको करना क्या है, दोस्तों के वैसी करने के लिए upgrade account का option दिखाए देगा, अब आपने Airtel Payment Bank के फूल के वैसी करना चाहते हैं, तो आपको करना चाहते हैं, नीचे में get started के एक option दिखाए देगा, simply is get started के option पे click कर देगा, जैसे ही दोस्तों get started के option पे आप click करेंगे, आपके सामने कुछ इस तरह का interface आजागा, अब आपको Airtel Payment Bank को फूल के वैसी करने के लिए आपको आधार card का नंबर डाल देगा, और नीचे में आपको pain card का नंबर डाल देगा, चेक बोक्स पे click करके next के option पे click करता हूँ, यहाँ पर दोस्तों मैं सभी चीज डाल दिया हूँ, और यहाँ पर नेच्ट के option पे click करता हूँ, जैसे दोस्तों next का option पे click करता हूँ, मेरे registered mobile number यानि की आधार card में जो भी आपको mobile number link होगा, registered होगा, उस पर OTP जाएगा, तो उस OTP को आपको यहाँ तो आपको पूरा डिटेल ले लिया जागा, आपको एक पे पे लेना है, और साधा पे रख लेना है, और आधार card और पे पास रखना चाहिए, उस पर वीडियो के वैसी आप कर सकते हैं, यहाँ पर दोस्तों बोल रहा है कि मेरे आधार card payment card से पहले से ही, अटल payment bank में account open हो चुगा, आपको करना क्या वर्चुल debit card आपको लेना है, तो आपको करना क्या है, wallet के option पे click करना है, और दोस्तों यहाँ पर देख सकते है, view detail के एक option दिखाए देगा, simply इस virtual debit card के नीचे में देख सकते है, view detail के एक option दिखाए देगा, simply इस view detail के option पे click करना है, आपको यहाँ पर दोस्तों बर्चुल debit card मिल जाता है, अब दोस्तों आपको करना है कि जो भी आप M-pin बनाये थे, account open करने के बाद, वो M-pin आपको डाल देना जो M-pin बनाया थे, वो M-pin डाल देंगे, जैसे ही M-pin डालेंगे, आपको virtual debit card सो हो जाएगा, जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पे M-pin डालें, M-pin डालने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं, virtual debit card यहाँ पे कुछ इस तरह के इंडर पे सो करेगा, आपका आपको कैसे link कर सकते हैं, उसके लिए दोस्तों आपको करना चाहोगा, आपको back चले आना क्लिक करेंगे आपको सामने इस तरते सोख रहेगा अब को क्या टाफ् है तकर उसके बच्रणम को दोस्तों कुछ ऐसे डिखते सीई hem पर processing चलता है आपके सामने कुछ इस तरह का interface आ जाएगा जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं अब दोस्तों जो भी आप bank account लिंक करना चाहते हैं उस bank account को यहाँ पर search करना यहाँ पर select कर लेना है तो चलिए दोस्तों मैं अपने bank account को यहाँ पर search कर लेता हूँ क्योंकि दोस्तों यहाँ पर so नहीं कर रहा है तो आपको यहाँ पर search करना पड़ेगा अगर दोस्तों यहाँ पर state bank of India को यहाँ पर है तो आपको select करना है यहां पर मेरा bank of India का है नियों कर दिलिक यहां पर यहां प्र यहां पर डिखह सकते हैं bank Link हो चुक है एक टल पेमेंट बैंक में यहां पर देख सकते हैं मेरा bank को लिंक हो चुका और दोस्टों यूपया या间 आद बहुत क्या ओब यहां पर उपर में दिखायद दे रहा है तो दोस्तों इस तरह से आप एठल पेमेंट में ऐकाउंड में ओपैन कर सकते हैं वालेट को मैं एक्टिवेट कर सकाऊं उसके बात दोस्तों मैं वीडियो के वैसी बता दिया हूं कैसे आपको फुल के बैसी करना है उसके बाद दोस्तों आप अपने बैंकाट को कैसे लिंक करेंगे यूपिया आडिया आपको कैसे मिलेगा वर्चुल डेविट काड़ आपको कैसे मिलेगा सबी चीज दो तो मैं आपको इस वीडियो में बता तो